हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हमें टेंथ ये ट्वेल्थ चैप्टर के लिए 12.2 का लास्ट दो से तीन क्वेश्चन रह गए थे, फटाफट वो करा देता हूँ, फिर उसके बाद 12.3 शुरू करेंगे हम, ठीक है। चलिए, तो इलेवेंथ क्वेश्चन हमने कर लिया था, ट्वेल्थ क्वेश्चन हमको करना है, लेकिन बच्चों ट्वेल्थ क्वेश्चन में कुछ है नहीं, मेरे हिसाब से आपको खुद करना चाहिए। क्या है मतलब, देखो मैं आपको बस हिंट दे देता हूँ कि भाई ये एक लाइट हाउस है और लाइट हाउस से लाइट जो है ना सी पे ट्रेवल कर रही है 16.5 किलोमीटर की दूर तक, और वो ऐसे ऐसे जा रही है, ऐसे ऐसे, मतलब मान लो ये जो मेरी कोहनी है ये लाइट हाउस है और इससे लाइट ऐसे ऐसे निकल रही है। अब लाइट इतनी दूरी पे ऐसे, फिर से लाइट कितनी दूर, 16.5 किलोमीटर दूर, और कितने का एंगल बना रहा है, 80 डिग्री का। तो कह रहा बताओ ये एरिया कितना है, कितने दूर का, कितने दूरी तक का एरिया जो है ये कवर करेगा कौन, लाइट हाउस, ठीक है, अपनी लाइट से। तो बस मैं कुछ लिखूँगा नहीं, आपको ये खुद करना है मेंटेन, क्या कि भाई यार चलो लिख देते हैं, the distance covered by covered by light at sea 16.5 kilometre, समुद्र में समुद्र में समुद्र में प्रकाश द्वारा प्रकाश द्वारा तय दूरी, तय दूरी तो कितना बच्चों, इतना। Now area covered by light, प्रकाश द्वारा तय, प्रकाश द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल, प्रकाश द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल, ठीक है। तो थीटा बटा 360 पाई आर स्क्वायर, तो थीटा कितना 80, 360, पाई, पाई कितना लेना भाई, पाई लेना है 3.14, ठीक है। आर कितना है 16.5, 16.5, तो जीरो जीरो कटा, फोर से कटेगा टू, सॉरी हाँ फोर से कटेगा नाइन, थ्री से कटेगा थ्री, थ्री से कटेगा फाइव, फाइव, थ्री से कटेगा फाइव, फाइव, टू से मल्टीप्लाई एट, टू सिक्स, फिफ्टी फाइव, तो कितना हो जाएगा फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स से थर्टी, इतना। दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो बनेगा क्या है मल्टीप्लाई में six point two eight multiply by thirty point two five, है ना। तो मल्टीप्लाई करोगे तो बन जाएगा आपका one eight nine point nine seven kilometre square, ठीक है। करो बच्चों इसे फटाफट।
इसे नोट करो, फिर थर्टीन कराता हूं। थर्टीन के बाद सेवन करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे ट्वेल्व पॉइंट थ्री पे। हो गया? चलो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बस वीडियो पॉज करके फटाफट नोट करते जाओ। A round table cover has six equal designs. लो भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, मेरे को बहुत अच्छा लगता है क्वेश्चन। ठीक है, ये आपका एक भाई राउंड टेबल का कवर है और इस पे ऐसे डिजाइन बने हुए हैं। ये रहा, ये डिजाइन बने हुए हैं। अब ये मत कहना ये कौन सा डिजाइन है भाई, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी है। ठीक है, ये टेबल कवर है। अब मैंने अपनी मर्जी से क्या किया, मुझे पता है भाई हर भाई राउंड हर सर्कुलर चीज का कोई ना कोई सेंटर तो होता ही है, उनको इससे मिलाना शुरू कर दिया मैंने, इन डिजाइन के कॉर्नर से मिलाना शुरू कर दिया। दिया है तो मिला रहे, नहीं दिया होता तो कुछ और देखते। ठीक है, फिलहाल इतना तो हमें पता चल गया। अच्छा, अब इसने ये बोला है कि भाई इसका जो रेडियस है ना वो 28 सेंटीमीटर है, तो जब इसका है तो सबका 28 होगा। ठीक है, तो कह रहा बताओ कि इन डिजाइन को, इन डिजाइन्स को बनाने का कॉस्ट अगर 0.35 रुपीज है, 0.35 रुपीज है, तो बताइए टोटल कॉस्ट क्या पड़ा होगा इन डिजाइन को बनाने का। तो ठीक है जी, सबसे पहले ये देखो, इसमें एक दो तीन चार पांच छह सेक्टर बन गए। तो जब छह सेक्टर बन गए तो ईच सेक्टर का एंगल कितना सबटेंड हुआ होगा, तो देखेंगे। हाँ भाई, सबसे पहले ये देखो, हाँ angle, angle subtends by six equal sectors, sector is, ठीक है, तो क्या है बच्चों, टोटल एंगल कितना है 360, क्योंकि पूरे सर्कल का, और सेक्टर कितने हैं 6, कट गया 60 डिग्री। बच्चों ईच सेक्टर का 60 डिग्री हमारा ये आ गया। ठीक है, अब, अब हमें क्या निकालना है, एरिया ऑफ डिजाइन निकालना है, यानी इसका डिजाइन, इस डिजाइन का। तो अगर गौर से देखेंगे तो इसको अगर मैं नाम दे दूं ओ, इसको नाम दे दूं ए, इसको नाम दे दूं बी, तो कोई दिक्कत है नहीं। तो भाई ये हमारा सेक्टर हो गया, हमें ये चाहिए, मतलब ये सेगमेंट हो गया ना, यानी अगर मैं सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर दूं तो ये आ जाएगा, और एक का एरिया निकाल के सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो छह के छह आ जाएंगे। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैंने क्या कहा, ये एक सेक्टर है, ये एक सेक्टर है, सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस करेंगे सेगमेंट बचेगा, सेगमेंट बचेगा, और एक का जब एरिया आ गया तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो सारे के सारे सिक्स डिजाइन आ जाएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले area of design, area of design is equal to six multiply में, सिक्स मल्टीप्लाई में क्या होगा भाई, area of sector, area of sector minus, अच्छा हिंदी वाले क्या लिखेंगे, छह बराबर छह बराबर त्रिज्याखंड द्वारा बनाया गया कोण, ठीक है, और यहाँ पे डिजाइन का क्षेत्रफल, डिजाइन का क्षेत्रफल बराबर छह गुने में त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस में त्रिभुज, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल मतलब area, area of triangle O A B. और आपको पता ही है कि ट्रायंगल ओ ए बी कैसा है भाई, ये 60 डिग्री है, ये 28, ये 28, तो ये दोनों एंगल भी बराबर होंगे, मतलब ये भी 60, ये भी 60, तो ट्रायंगल कैसा हो गया, इक्विलेटरल। तो बस बात खत्म। 6 इंटू में एरिया ऑफ सेक्टर क्या बनेगा, थीटा बटे में 360 पाई आर स्क्वायर, और ये क्या बनेगा, root three by four side का स्क्वायर, मतलब भुजा की स्क्वायर। तो 6 थीटा कितना है, थीटा है भाई 60 बटा 360, पाई है बाईस बटा सात, आर है अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, minus root three by four twenty eight into में ट्वेंटी एट, जीरो से जीरो कटा, छः से छत्तीस कटा छः, सात से कटा सात चौक अट्ठाईस, ठीक है, और क्या है, दो से कटेगा, ठीक है, दो से कटेगा दो, दो से कटेगा तीन, ठीक है, ये कट जाएगा सात, ठीक, ठीक है। तो ये क्या बन गया, छह गुने में बाईस गुने में छप्पन, क्योंकि अट्ठाईस दूनी क्या होता है छप्पन, और बटे में तीन, माइनस भाई रूट थ्री की वैल्यू लेने के लिए बोला one point seven, one point seven, तो अट्ठाईस सत्ते, हाँ भाई पहले अट्ठाईस को सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, सात अट्ठे छप्पन का छह रह गया पांच, ठीक है, सात दूनी चौदह और पांच उन्नीस, एक सौ छियानवे, और ये रूट थ्री। अब सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो six into twenty two into fifty six upon में three minus six into one ninety six into में वन पॉइंट सेवन, ठीक है, थ्री से कट गया टू, तो फोर्टी फोर इंटू में फिफ्टी सिक्स माइनस सिक्स के छः छः छत्तीस, तीन छः चौवन और तीन सत्तावन का पाँच और ये ग्यारह इंटू में वन पॉइंट सेवन, मल्टीप्लाई करो भाई, फोर्टी फोर इंटू में सिक्स, तो कैसे होएगा भाई फोर्टी फोर इंटू में सिक्स, फटाफट देख लो बच्चों। हाँ जी, फोर्टी फोर इंटू सिक्स दो सौ चालीस और चौबीस कितना होते हैं दो सौ चौसठ, ठीक है, का चार रह गया छब्बीस, ठीक, और फिर चौवालीस पंजे कितना होता है दो सौ बीस, दो सौ बीस और छब्बीस कितना हो गया दो सौ छियालीस।
ठीक है, माइनस, हाँ भाई सत्रह छिक्के एक सौ दो रह गया दो, और कितना हो गया दस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस और दस एक सौ उनतीस का नौ रह गया बारह, ठीक है, सत्रह एकम सत्रह और सत्रह एकम सत्रह और बारह कितना हो गया उनतीस का नौ रह गया दो, सत्रह एकम सत्रह और दो उन्नीस, ठीक है, और पॉइंट एक के बाद तो बस माइनस कर दो भाई, ये चौबीस चौसठ में से उन्नीस बानवे उन्नीस सौ निन्यानवे पॉइंट टू, यानी कि दस में से दो गया आठ, तेरह में से नौ गया चार, पंद्रह में से नौ गया छः, फिर तेरह में से नौ गया चार, तो यानी चार सौ चौसठ पॉइंट आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये छह डिजाइन का एरिया है। कितना है? छह डिजाइन का एरिया है। अब हमें कॉस्ट निकालना है, हमें क्या निकालना है? कॉस्ट निकालना है। Now cost of one centimetre square तो कितना है? Zero point three five rupees. एक सेंटीमीटर स्क्वायर का मूल्य इतना है भाई। जब एक सेंटीमीटर स्क्वायर का मूल्य इतना है तो इसका कितना होगा? Now cost of four six four point eight centimetre square, ठीक है, चार सौ चौसठ पॉइंट आठ सेंटीमीटर स्क्वायर का मूल्य, ठीक है जी, तो कितना आ गया four six four point eight into zero point three five, ठीक है। अब इसकी मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा भाई, फटाफट देखो, पैंतीस अट्ठे कितना हो जाएगा भाई, पैंतीस अट्ठे हो जाएगा थर्टी फाइव इंटू में एट, तो कितना तीन अट्ठे चौबीस, तीन दो सौ चालीस और चालीस दो सौ अस्सी, तो जीरो हो गया, ठीक है, ठीक है, तो बच्चा अट्ठाईस, तो फिर पैंतीस चौके, पैंतीस चौके एक सौ चालीस होएगा, है ना, क्योंकि पैंतीस चौके, हाँ एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और अट्ठाईस, एक सौ चालीस और अट्ठाईस कितना हो गया एक सौ अड़सठ, ठीक है, आठ रह गया सोलह, ठीक, फिर पैंतीस छिक्के, पैंतीस छिक्के कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी और तीस, दो सौ दस, ठीक है, एक सौ अस्सी और तीस, दो सौ दस, दो सौ दस और सोलह, दो सौ दस और सोलह कितना हो गए दो सौ छब्बीस, दो सौ छब्बीस का रह गया छः, ठीक है, और ये रह गया बाईस, फिर पैंतीस चौके दो सौ कितना हो जाएगा, पैंतीस चौके कितना हो जाएगा एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और बाईस, एक सौ चालीस और बाईस, एक सौ बासठ, और पॉइंट तीन के बाद एक दो तीन, तो यानी इतने रुपए, मतलब बच्चों एक सौ बासठ पॉइंट छह आठ जीरो रुपए, इतने रुपए लग जाएंगे, ठीक है, इन डिजाइन को बनाने में का कॉस्ट। चलो कर लो फटाफट, ये नोट कर लो।
सॉरी, देखिए बच्चों ये हो गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, वो इस सीजन के बच्चों के लिए नहीं है भाई, ठीक है, बस सिखाया जा रहा है आपको, ठीक है, ताकि आप ऐसा ना सोचें कि भाई कि हमने ये क्वेश्चन कभी सीखा ही नहीं, ठीक है, बस इस सीजन के लिए सिखाया जा रहा है। नेक्स्ट सीजन में आपको भाई इन क्वेश्चनों की जरूरत पड़ेगी, मतलब आपके भाई बहन जो भी होंगे, छोटे भाई बहन, उनके फ्रेंड वगैरह जो भी हैं, उनको जरूरत पड़ेगी। बाकी इस सीजन में सेवंथ क्वेश्चन की कोई जरूरत नहीं है। देखिए सेवंथ क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा a chord of a circle of radius 12 centimetre subtended at angle of 120 degree at centre, find the area of corresponding segment. लो जी, ये आपके पास सर्कल हो गया, ठीक है जी, ये कॉर्ड हो गया, ठीक है जी, ये सेंटर हो गया, ठीक है, ये ऐसे खींचा, ये ऐसे खींचा और ये एंगल बनाया 120 डिग्री, ठीक है, ध्यान से देखना, 120 डिग्री, 12 सेंटीमीटर का इसका ये है, ठीक है। और आपको पाई लेने के लिए बोला 3.14 और रूट थ्री लेने के लिए बोला 1.73। चलिए शुरू करते हैं भाई। अब देखो बच्चों, इसको नाम दे दो ओ, इसको नाम दे दो ए, इसको नाम दे दो बी, ठीक है। अब क्या है, हमें इसका एरिया निकालने के लिए बोला है, तो आपको अच्छे से पता है भाई सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर देंगे, लेकिन मेरे भाई ट्रायंगल का एरिया निकालना भी तो आना चाहिए, है? ट्रायंगल का एरिया निकालोगे तभी तो बात बनेगी भाई। ट्रायंगल का जब एरिया ही नहीं निकाल पाओगे तो फिर काम कैसे करोगे? तो ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए क्या किया जाए भाई? देखो ट्रायंगल का एरिया हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं, तो समझो इस बात को ध्यान से देखना, ठीक है। हम्म, देखिए क्या करेंगे, पहले तो ये देखो ये 120 है, मैं यहां पे लिख देता हूं इसको 120 डिग्री। अब क्या करो, सेंटर से, सेंटर से यहां पर एक परपेंडिकुलर डाल दो, और आपको अच्छे से पता है कि जब सेंटर से परपेंडिकुलर डाला जाता है तो ये सामने वाले दो इक्वल पार्ट्स में बढ़ जाते हैं, और इसको नाम दे दो एम। क्या नाम दे दो? एम। और साथ ही साथ आपको ये भी पता है, आपने नाइन्थ क्लास में सीखा है कि जब सेंटर से किसी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डाला जाता है तो एंगल को भी बाइसेक्ट कर देता है, मतलब 60 और ये 60, सही बात है, ये 60 ये 60, ठीक। अब हम भाई इसका एरिया निकाल के देखते हैं क्या चक्कर है, कैसे निकलेगा ये सारी चीजें, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं भाई, शुरू करते हैं, ठीक। तो ये 60 ये 60। अच्छा, अब सबसे पहले तो मेरे को क्या करना पड़ेगा भाई, हम्म, सबसे पहले तो हम इसके अंदर एक काम करते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या करते हैं भाई, मैं ना 90 वाले डिग्री वाला, जब क्योंकि मुझे 90 डिग्री दिखाई देगा ना यहाँ पे, तो जब 90 डिग्री दिखाई देगा तो मैं 90 डिग्री वाला ट्रायंगल वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना चाहूँगा। One by two base A B और हाइट ओ एम, यानी कि अगर मुझे ए बी की लेंथ मिल जाए और ओ एम की लेंथ मिल जाए तो मेरा काम बन जाएगा। अब देखो ए बी की पूरी निकालने की जरूरत नहीं है, अगर एम बी भी मिल गया तो हम ए बी कर देंगे। कैसे? क्योंकि भाई ये दोनों हाफ है, तो जब इसका निकाल देंगे डबल करके ए बी आ जाएगा और इसका भी निकाल देना है। तो देखो फटाफट शुरू करते हैं भाई अब बिना किसी देरी के, ठीक है। सबसे पहले कुछ बातें लिखेंगे हम, क्या A M is equal to B M बराबर हाफ ऑफ ए बी। क्यों? Because, because perpendicular from centre, from centre of circle, circle, circle gives, gives bisector of center angle and, and, and chord. हाँ भाई, क्या परपेंडिकुलर फ्रॉम सेंटर, भाई सेंटर से जो परपेंडिकुलर गिराते हैं वो हमें सेंटर के एंगल का बाइसेक्टर देता है और साथ ही कॉर्ड का भी, ठीक है, and chord bisector, and chord bisector, chord का भी क्या देता है, बाइसेक्टर देता है। हिंदी वाले क्या लिखेंगे कि केंद्र से, केंद्र से लंब हमें क्या करता है, केंद्र का लंब समद्विभाजक, यानी केंद्र का समद्विभाजक करता है और जीवा का भी समद्विभाजक करता है, ठीक है भाई। तो यहाँ तक तो बात पता चल गई। चलो जी अब आ जाओ, now in triangle O M B में, ओ एम बी में 60 डिग्री के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, यानी एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर, और 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस। तो भाई परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस क्या है, जल्दी बता दो। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है साइन 60, और परपेंडिकुलर कितना भाई बी एम, हाइपोटेनियस कितना भाई ओ बी, और ये कितना भाई root three by two, B M कितना है नहीं पता, ओ बी कितना है 12, कट गया 6, वहाँ जाएगा बी एम, बी एम बराबर आ गया छह रूट थ्री इतना, ठीक है। अब जब बी एम बराबर आ गया छह रूट थ्री, अब मुझे ओ एम निकालना है, ठीक है बच्चों, मैंने मैंने ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल कर दिया। अब मुझे क्या निकालना है, अब देखो अब मुझे निकालना है ओ एम, तो 60 डिग्री के साथ लेटा हुआ कौन है, ओ एम यानी बेस, इसके सामने वाला कौन है परपेंडिकुलर, वो 90 डिग्री के सामने वाला कौन है हाइपोटेनियस। तो भाई बेस अपॉन में हाइपोटेनियस क्या होता है, ठीक है। Now Now cos 60, base, base क्या है अब की और बेस क्या है OM, और हाइपोटेन्यूज क्या है OB, तो ये 60 कितना होगा वन बाय टू, OM कितना है नहीं पता, OB कितना है 12, कट गया 6, 6 उधर जाएगा, OM बराबर 6 सेंटीमीटर, ये आ गया भाई OM। लेकिन हमें तो क्या चाहिए AB। Now अभी अभी बताया है कि AB अपॉन में 2 किसके बराबर है BM के, AB अपॉन में 2 किसके बराबर BM, 2 आ जाएगा तो क्या बन जाएगा टू बी एम, तो AB बराबर टू बी एम कितना है छह रूट तीन, तो AB बराबर कितना आ गया बारह रूट तीन। लो जी इतने सेंटीमीटर, तो AB भी आ गया OM भी आ गया, मेरा काम बन गया भाई, मेरा काम बन गया। अब, अब मेरे से जो मर्जी करवा लो। नाउ क्या निकालना है area of segment, area of segment, ठीक है, वृत्तखंड के, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो कितना भाई area of sector minus area of triangle, triangle O A B, ठीक है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस में त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। हाँ जी, तो कितना है theta by three sixty pi R square minus, हाँ भाई one by two base A B height O M, काम बन गया जी। लो तो थीटा कितना 120 अपॉन में 360, पाई की वैल्यू 3.14, आर की वैल्यू 12 गुना 12 minus one by two A B, A B की वैल्यू कितनी निकाली बारह रूट तीन, ठीक है, और ओ एम की वैल्यू कितनी निकाली, ओ एम की, ओ एम की 6, ठीक है, जो कटे काटो, जीरो से जीरो कटा बारह तिया छत्तीस, तीन से इसको काटोगे चार, दो से इसको काटोगे तीन, ठीक है। अब क्या है भाई, जो कॉमन निकल रहा है क्या, कुछ नहीं निकल रहा, चलो एक एक करके मल्टीप्लाई करो फिर। बारह चौक अड़तालीस का आठ रह गया चार, बारह एकम बारह चार सोलह रह गया एक, बारह तिया, बारह तिया अड़तालीस और एक उनचास पॉइंट मल्टीप्लाई बाय फोर। हाँ भाई बारह तिया छत्तीस गुने में रूट थ्री और रूट थ्री की वैल्यू है वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। बारह तिया छत्तीस भाई ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया छत्तीस, बचा रूट थ्री, इसकी वैल्यू इतनी। अब चार से कर दो भाई, आठ चौक बत्तीस तो रह गया दो, रह गया तीन, छः चौक चौबीस और तीन सत्ताईस का सात रह गया दो, नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस, आठ रह गया तीन, चार चौक सोलह और तीन उन्नीस, दो के बाद पॉइंट है ये माइनस। हाँ भाई छत्तीस की मल्टीप्लाई वन पॉइंट सेवन थ्री से कर दो, छत्तीस तिया कितना हो जाएगा, छत्तीस दुनी बहत्तर तिया एक सौ आठ, तो आठ रह गया दस, छत्तीस सत्ते कितना हो जाएगा दो सौ दस और बयालीस, दो सौ दस और बयालीस दो सौ बावन, ठीक है, दो सौ बावन, दो सौ बावन और दस दो सौ बासठ का दो रह गया छब्बीस, छत्तीस एकम छत्तीस और छब्बीस कितना हो जाएगा छः छः बारह और ये तीन और दो पाँच और एक छः, तो बासठ हो जाएगा।
ठीक है, बासठ, हाँ बासठ और ये दो, तो एक सौ अंठानवे पॉइंट सात दो में से बासठ पॉइंट दो आठ माइनस कर दो। हाँ भाई, बारह में से आठ गया चार, छः में से दो गया चार, और फिर कितना है, आठ में दो गया छः, ये गया तीन, ये गया एक, तो आंसर आ गया one thirty six point four four centimetre square. इतना है आंसर। करो इस तरीके से करते हैं बच्चों वन ट्वेंटी डिग्री वाले क्वेश्चंस, ठीक है, इस तरीके से वन ट्वेंटी डिग्री वाले क्वेश्चंस करते हैं। चलो इसे जल्दी से नोट कर लो, फिर ट्वेल्व पॉइंट थ्री शुरू कर रहा हूं मैं। चलिए मिटाऊं इसे। ये बच्चों सर्कल है, ट्वेल्व पॉइंट थ्री का करवा रहा हूं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ये सर्कल है, ये सेंटर है, सेंटर से ये जा रहा है ऐसे, फिर ये आया ऐसे नीचे, और फिर ये ऐसे, ठीक है, ठीक। कह रहा है ये P है, ये Q है, ये R है। PQ आपको दे रखा है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, और PR दे रखा है आपको सेवन सेंटीमीटर। तो कह रहा है इस पूरे का एरिया बाहर निकालो, इस पूरे का एरिया यानी कि area of shaded region, area of shaded region, इसका एरिया निकालो। सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल, हद से ज्यादा सिंपल। कैसे देखो, अरे भाई ये सेमी सर्कल है, ये पूरा सेमी सर्कल है यानी अर्धवृत्त। अगर मैं इस अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में से यानी सेमी सर्कल के एरिया में से इस ट्रायंगल का, ये 90 डिग्री पे है, क्यों? क्योंकि भाई आपको अच्छे से पता है कि जब भी सेमी सर्कल पे कोई ट्रायंगल बनता है तो वो हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है। ये बात हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो बस बात खत्म हो गई। हाँ भाई, triangle P Q R is a right angle triangle, इधर राइट एंगल ट्रायंगल, त्रिभुज पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है, ठीक है जी। सो आपको बताइए 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस होता है, बस। So using Pythagoras, using Pythagoras theorem, ठीक है, हिंदी वाले लिख लेंगे पाइथागोरस प्रयोग, त्रिक प्रयोग करने पर। तो बस आर क्यू का स्क्वायर पी आर का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। पी आर कितना है सात, ये कितना है चौबीस, सात का उनचास, चौबीस का पांच सौ छिहत्तर होता है बच्चों, six two five. R Q square यहाँ पर आ गया रूट पच्चीस, आर क्यू बराबर पच्चीस सेंटीमीटर, ये हो गया। अब क्या है, अब क्या है, ये ट्वेंटी फाइव आ गया ना, बस बात खत्म हो गई भाई, ठीक है। ये ये भी निकालने की जरूरत ही नहीं थी मुझे भाई, नहीं निकालने की जरूरत थी भाई, क्यों? क्योंकि जब ये निकालूंगा तो ये पूरा पच्चीस आ गया ना, तो अब रेडियस निकल जाएगा। Now diameter, diameter of circle, हाँ जी कितना आ गया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। वृत्त का व्यास, वृत्त का व्यास। नाउ हाँ भाई radius of circle, radius of circle, वृत्त की त्रिज्या पच्चीस बटा दो सेंटीमीटर, वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। Now area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर कैसे निकालेंगे भाई, area of semi circle minus area of triangle P R P Q R, ठीक है। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल, ठीक है, ठीक है। सेमी सर्कल का एक बटा दो पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पी क्यू आर का एक बटा दो, ठीक है भाई, बेस इंटू में हाइट, बेस क्या है पी आर, हाइट क्या है पी क्यू। चलो भाई एक बटा दो बाईस बटा सात, आर की वैल्यू बारह गुना बारह, सॉरी पच्चीस बटा दो गुने में पच्चीस बटा दो, एक बटा दो पी आर सात, ये उनचास, ये चौबीस, ठीक है, ये चौबीस, ठीक। अब हम्म अब जो कटे काटो, क्या कुछ कट रहा है? दो से तो यही कट रहा है भाई ग्यारह, और दो से यही कट रहा है बारह, तो कितना आ जाएगा ग्यारह गुना पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस बटा चार माइनस बारह सत्ते चौरासी बटा एक, ग्यारह मल्टीप्लाई ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ताईस रह गया दो, ग्यारह छः छियासठ दो अड़सठ बटा चार माइनस चौरासी बटा एक। करेंगे इससे six eight seven five, four से करेंगे फोर फोर से सिक्सटीन, एक आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस बटा चार, माइनस कर दो, पंद्रह में से छः गए नौ, हाँ भाई छः में तीन गया तीन, आठ में तीन गया पाँच, छः बटा चार, काट दोगे एक एक, उसके बाद क्या बचा एक दो छः एक तीन एक चार तीन जीरो सात और पाँच, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक हजार छः सौ चौंतीस पॉइंट सात पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर इतना एरिया आएगा। ठीक है बच्चों, करो, ये एरिया ऑफ शेडेड रीजन है, इसको नोट करो। सेकंड क्वेश्चन बच्चों, हाँ जी, अब क्या कह रहा है कि find the area of shaded region, ठीक है, और कह रहा है कंसेंट्रिक सर्कल बने हुए हैं, मतलब एक सर्कल ये बना हुआ है और एक सर्कल ये बना हुआ है, दोनों का सेंटर बच्चों सेम है और कुछ इस प्रकार, प्रकार की फिगर है और इसका एंगल है 40 डिग्री और कह रहा है ये एरिया निकालो, ये एरिया निकालो। तो बहुत सिंपल है यार, ये देखो आपको एक बड़ा सेक्टर दिख रहा है, ये आपको एक छोटा सेक्टर दिख रहा है, तो बड़े सेक्टर में छोटा सेक्टर माइनस कर दो, ये एरिया आ जाएगा, सिंपल। ठीक है, नाम दे रखा है इसे ए बी सी डी और इसे ओ। हाँ भाई, अब कह रहा है कि छोटे वाले का रेडियस है सेवन सेंटीमीटर और बड़े वाले का रेडियस है फोर्टीन सेंटीमीटर, तो बस बात खत्म हो गई भाई, सब कुछ तो दिया ही हुआ है। हाँ भाई, सब कुछ तो दिया ही हुआ है, तो क्या करना है, अगर आप लिखना चाहो radius of larger circle आर ले लेना 14 सेंटीमीटर, बड़े वृत्त की त्रिज्या, ठीक है, रेडियस ऑफ स्मॉलर सर्कल, छोटा आर ले लेना 7 सेंटीमीटर, छोटे वृत्त की त्रिज्या समझ जाओ ना। बस क्या निकालना है, area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, ठीक है जी। तो क्या हो जाएगा, ठीक नहीं ये थीटा बटा 360 पाई बड़े आर का स्क्वायर माइनस थीटा बटा 360 पाई छोटे आर का स्क्वायर, क्योंकि दोनों के दोनों सेक्टर हैं। लेकिन बच्चों थीटा बटे में 360 पाई तो कॉमन आ गया, बच्चा बड़ा आर का स्क्वायर माइनस छोटा आर का स्क्वायर, खत्म कहानी। थीटा कितना forty upon three sixty, pi कितना बाईस बटा सात, बड़े आर का स्क्वायर चौदह का स्क्वायर, छोटे का सात का स्क्वायर। हाँ भाई जीरो जीरो कट गया, चार ये नौ, एक बटा नौ, बाईस बटा सात गुने में one ninety six minus forty nine, तो one by nine, twenty two by seven. हाँ भाई सोलह में से नौ गए सात, ठीक है, आठ में चार गया चार और एक, ठीक है, सात से कट जाएगा, सात दूनी और एक, ठीक है, तीन से कट जाएगा, तीन तिया तीन सत्ते, तो हाँ भाई सात दूनी चौदह और चौवन बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना आंसर है। ठीक है बच्चों, तो इसी प्रकार से बच्चों आपको question number three five three five और क्या करना है, सेवन थ्री फाइव सेवन, बस इतना ही करना है। ठीक है, ये करना, बाकी अगले नेक्स्ट क्लास में मैं इससे आगे क्वेश्चन करवाऊंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।